दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने YouTube channel let's discuss में। दोस्तों, आज है सात अगस्त 2020। तो आज हम क्लास टेंथ का दसवीं कक्षा का विज्ञान वर्कशीट नंबर पंद्रह करेंगे और इसका आंसर मैंने प्रोवाइड कर दिया है। तो पहले इसमें क्या है वो मेन रूप में फॉर्म में देखते हैं और उसके बाद हम आंसर बताएँगे और उसी से ये सारी जो वर्कशीट है कंप्लीट हो जाएँगे। आपका बहुत अच्छा मोस्ट वीवीआई है ये 2021 में इस वर्कशीट से दो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंटेज आएँगे दोस्तों। तो आइए देखते हैं प्लास्टर ऑफ पेरिस, इसको तो आप घोल के पी जाइए दोस्तों जितना हो सके। और उसके बाद जो है ना प्लास्टर ऑफ पेरिस कैसे बनता है, ठीक है, क्रिस्टलन का जल क्या है, ये ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। और और उसके बाद जो है ना पीओपी क्या है, प्लास्टर ऑफ पेरिस फुल, तो इसमें कुछ क्वेश्चंस है दिए हुए दोस्तों। इस क्वेश्चंस को हम डिस्कस करते हैं और ये यही क्वेश्चंस है जो इस पूरे चैप्टर, इस पूरे वर्कशीट में बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसे आप बेहतर तरीके से कर लें और यही है आपके लिए इंपॉर्टेंट। तो आइए दोस्तों क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, पीओपी का पूरा नाम क्या है, इसके तीन उपयोग लिखे। तो पीओपी का पूरा नाम होता है प्लास्टर ऑफ पेरिस और इसका रासायनिक सूत्र है C A S O four dot one by two H two O. तो दोस्तों इसको, इसका जो है ना मैंने थोड़ा सा एक्स्ट्रा लिख दिया, पीओपी बनता कैसे है। अगर आप ये लिखते हैं तो आपका आंसर इफेक्टिव हो जाएगा। तो रासायनिक रूप से प्लास्टर ऑफ पेरिस अर्धजलीय कैल्शियम सल्फेट है एवं यह जिप्सम से प्राप्त होता है और इसका निर्माण C S O four dot two H two O को बट्टी में तीन सौ तिहत्तर केल्विन पर गर्म करने से प्राप्त होता है। तो इसके तीन उपयोग क्या-क्या है, मैंने चार लिख दिया, क्या पता दोस्तों तीन अगर याद करेंगे तो तीन याद क्या रह पाए या नहीं, तो इसलिए चार कम एटलीस्ट कीजिए ताकि आपको याद रह पाए। तो इसका टूटी हुई हड्डियों की सुरक्षा के लिए प्लास्टर ऑफ पेरिस में का इस्तेमाल किया जाता है और यह खिलौने सजावटी सामान बनाने के में किया जाता है। इसका थर्ड उपयोग है सुंदर और डिजाइन छतें और कमरे के इंटीरियर बनाने में किया जाता है। और फोर्थ है दोस्तों मिट्टी के सांचे बनाने में। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, उदाहरण सहित क्रिस्टलन का जल परिभाषित कीजिए। तो क्रिस्टलन दोस्तों लवण आयनिक रूप यौगिक ठोस अवस्था में इन्हें हम क्रिस्टलन का जल कहते हैं। जब लवण जो है ना आयनिक यौगिक के ठोस अवस्था में रहता है तो इसे हम क्रिस्टलन का जल कहते हैं। जब लवणों में क्रिस्टलन का जल होता है तो उसे अवस्था को हाइड्रस का लवण कहते हैं एवं जब लवणों में क्रिस्टल का जल नहीं होता है तो उस अवस्था को इंट्राहाइड्रस लवण कहते हैं। उदाहरण के लिए देखिए दोस्तों, कॉपर सल्फेट के क्रिस्टल नीले रंग के दिखते हैं क्योंकि इसमें जल के पांच अणु उपस्थित होते हैं, जिसे कारण सल्फेट का रासायनिक सूत्र C U S O four dot five H two O हो जाता है। सेकेंड देखते हैं, जब सी यू एस ओ फोर यानी कॉपर सल्फेट के क्रिस्टल क्रिस्टल गर्म किए जाते हैं तो यह जल के अणुओं का त्याग करता है एवं इसका रंग सफेद हो जाता है।
अब क्वेश्चन नंबर थर्ड है दोस्तों, प्लास्टर ऑफ पेरिस को जिप्सम से कैसे प्राप्त करते हैं? तो पीओपी अर्धजलीय, जैसे प्लास्टर ऑफ पेरिस क्या है, अर्धजलीय कैल्शियम सल्फेट है, क्योंकि यह जिप्सम से C U S O four dot two H two O को भट्टी में दो सौ तिहत्तर केल्विन पर प्राप्त करते हैं। तो इसका जो ये रासायनिक सूत्र है जो दोस्तों, ये रिएक्शन है, समीकरण है, इसे लिख देंगे तो इसका आंसर कंप्लीट हो जाएगा। तो C A S O four dot two H two O, इसको थ्री सेवेंटी थ्री केल्विन पे हम करते हैं, गर्म करते हैं, तो C A S O four dot half plus half H two O plus three by two H two O. तो जो ये जिप्सम है यहाँ C A S O four dot two H two O, ये जिप्सम है और ये यहाँ बना plaster of Paris. Question number fourth देखते हैं दोस्तों, क्या होता है जब क्रिस्टल यानी कॉपर सल्फेट को गर्म किया जाता है तो इस पर बनने वाले पदार्थ के नाम लिखिए। तो जब लवण C U S O four को कॉपर सल्फेट को ग, ग, इसका रंग नीला हो एवं पदार्थ copper C U S O four dot five H two O हो जाता है। और किन्हीं तीन आर्द्र लवणों के नाम बताइए। तो दोस्तों जिप्सम है जिसका रासायनिक नाम भी, सूत्र भी आपको याद रखना, C U S O four two H two O. और उसके बाद कॉपर सल्फेट, सॉरी जिप्सम है C S O four dot two H two O और कॉपर सल्फेट है C U S O four dot five H two O और फेरस सल्फेट है F E S O four dot seven H two O. Thank you दोस्तों देखने के लिए। अगर ये वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें दोस्तों। धन्यवाद। दोस्तों आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने YouTube channel let's discuss में। दोस्तों आज है सात अगस्त 2020। तो आज हम क्लास 10th का दसवीं कक्षा का विज्ञान वर्कशीट नंबर पंद्रह करेंगे और इसका आंसर मैंने प्रोवाइड कर दिया है। तो पहले इसमें क्या है वो मेन रूप में फॉर्म में देखते हैं और उसके बाद हम आंसर बताएंगे और उसी से ये सारी जो वर्कशीट है कंप्लीट हो जाएंगे आपका। बहुत अच्छा मोस्ट वीवीआई है ये 2021 में इस वर्कशीट से दो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंटेज आएंगे दोस्तों। तो आइए देखते हैं प्लास्टर ऑफ पेरिस, इसको तो आप घोल के पी जाइए दोस्तों जितना हो सके। और उसके बाद जो है ना प्लास्टर ऑफ पेरिस कैसे बनता है, ठीक है, क्रिस्टलन का जल क्या है, ये, ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। और, और उसके बाद जो है ना पीओपी क्या है, प्लास्टर ऑफ पेरिस फुल, तो इसमें कुछ क्वेश्चंस है दिए हुए दोस्तों, तो इस क्वेश्चंस को हम Discuss करते हैं और ये यही क्वेश्चंस है जो इस पूरे चैप्टर, इस पूरे वर्कशीट में बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसे आप बेहतर तरीके से कर लें और यही है आपके लिए इंपॉर्टेंट। तो आइए दोस्तों क्वेश्चन Discuss करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, पीओपी का पूरा नाम क्या है, इसके तीन उपयोग लिखे। तो पीओपी का पूरा नाम होता है प्लास्टर ऑफ पेरिस और इसका रासायनिक सूत्र है C A S O four dot one by two H two O. तो दोस्तों इसको, इसका जो है ना मैंने थोड़ा सा एक्स्ट्रा लिख दिया, पीओपी बनता कैसे है। अगर आप ये लिखते हैं तो आपका आंसर इफेक्टिव हो जाएगा। तो रासायनिक रूप से प्लास्टर ऑफ पेरिस अर्धजलीय कैल्शियम सल्फेट है एवं यह जिप्सम से प्राप्त होता है और इसका निर्माण C S O four dot two H two O को भट्टी में तीन सौ तिहत्तर केल्विन पर गर्म करने से प्राप्त होता है। तो इसके तीन उपयोग क्या क्या है, मैंने चार लिख दिया, क्या पता दोस्तों तीन अगर याद करेंगे तो तीन याद क्या रह पाए या नहीं, तो इसलिए चार कम एटलीस्ट कीजिए ताकि आपको याद रह पाए। तो इसका टूटी हुई हड्डियों की सुरक्षा के लिए प्लास्टर ऑफ पेरिस में का इस्तेमाल किया जाता है और यह खिलौने सजावटी सामान बनाने के में किया जाता है। इसका थर्ड उपयोग है सुंदर और डिजाइन छतें और कमरे के इंटीरियर बनाने में किया जाता है। और फोर्थ है दोस्तों मिट्टी के सांचे बनाने में। क्वेश्चन नंबर सेकंड, उदाहरण सहित क्रिस्टलन का जल परिभाषित कीजिए। तो क्रिस्टलन दोस्तों लवण आयनिक रूप यौगिक ठोस अवस्था में इन्हें हम क्रिस्टलन का जल कहते हैं। जब लवण जो है ना आयनिक यौगिक के ठोस अवस्था में रहता है तो इसे हम क्रिस्टलन का जल कहते हैं। जब लवणों में क्रिस्टलन का जल होता है तो उसे अवस्था को हाइड्रस का लवण कहते हैं, एवं जब लवणों में क्रिस्टल का जल नहीं होता है तो उस अवस्था को इंट्राहाइड्रस लवण कहते हैं। उदाहरण के लिए देखिए दोस्तों, कॉपर सल्फेट के क्रिस्टल नीले रंग के दिखते हैं क्योंकि इसमें जल के पांच अणु उपस्थित होते हैं, जिसे कारण सल्फेट का रासायनिक सूत्र C U S O four dot five H two O हो जाता है। सेकेंड देखते हैं, जब C U S O four यानी कॉपर सल्फेट के क्रिस्टल क्रिस्टल गर्म किए जाते हैं तो यह जल के अणुओं का त्याग करता है एवं इसका रंग सफेद हो जाता है। अब क्वेश्चन नंबर थर्ड है दोस्तों, प्लास्टर ऑफ पेरिस को जिप्सम से कैसे प्राप्त करते हैं? तो पीओपी अर्धजलीय, जैसे प्लास्टर ऑफ पेरिस क्या है, अर्धजलीय कैल्शियम सल्फेट है, क्योंकि यह जिप्सम से C U S O four dot two H two O को भट्टी में दो सौ तिहत्तर केल्विन पर प्राप्त करते हैं। तो इसका जो ये रासायनिक सूत्र है जो दोस्तों, ये रिएक्शन है, समीकरण है, इसे लिख देंगे तो इसका आंसर कंप्लीट हो जाएगा। तो C A S O four dot two H two O, इसको थ्री सेवेंटी थ्री केल्विन पे हम करते हैं, गर्म करते हैं, तो C A S O four dot half plus half H two O plus three by two H two O. तो जो ये जिप्सम है यहाँ C A S O four dot two H two O ये जिप्सम है और ये यहाँ बना plaster of Paris. Question number fourth देखते हैं दोस्तों, क्या होता है जब क्रिस्टल यानी कॉपर सल्फेट को गर्म किया जाता है तो इस पर बनने वाले पदार्थ के नाम लिखिए। तो जब लवण सी यू एस ओ फोर को कॉपर सल्फेट को ग, ग, इसका रंग नीला हो एवं पदार्थ copper C U S O four dot five H two O हो जाता है। और किन्हीं तीन आर्द्र लवणों के नाम बताइए। तो दोस्तों जिप्सम है जिसका रासायनिक नाम भी सूत्र भी आपको याद रखना C U S O four two H two O. और उसके बाद कॉपर सल्फेट, सॉरी जिप्सम है C S O four dot two H two O और कॉपर सल्फेट है C U S O four dot five H two O और फेरस सल्फेट है F E S O four dot seven H two O. Thank you दोस्तों देखने के लिए। अगर ये वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें दोस्तों। धन्यवाद।